हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel R K Verma electrical पर। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, Uppcl Tg2 891 और आपका असिस्टेंट अकाउंटेंट की जो वैकेंसी है उसकी परीक्षाएं के लिए जो प्रक्रियाएं चल रही हैं डिपार्टमेंट में, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि जो परीक्षा कराने वाली एजेंसी है Uppcl department ने उससे जानकारी मांगी है एग्ज़ाम डेट को लेकर, यानी किस किस स्लॉट में कौन कौन सी तारीख में आपके स्लॉट खाली हैं जिसमें परीक्षा कराई जा सके। तो दोस्तों अब तक वहाँ का तक इंतज़ार था कि परीक्षा एजेंसी कौन कौन सी तारीख विभाग को भेजती है। तो दोस्तों जैसा कि ये जानकारी हमें कल ही प्राप्त हो गई थी और फाइनली दोस्तों समय के अभाव की वजह से हम आपको वीडियो बनाकर जानकारी शेयर नहीं कर पाए। तो चलिए फिर दोस्तों इसी वीडियो में शेयर करेंगे कि आपकी कौन-कौन से जो तारीख हैं उसमें परीक्षा आपकी हो सकती है। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो कोई भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो फाइनली दोस्तों जो परीक्षा एजेंसी अब तक जो परीक्षा एजेंसी का इंतजार था कि वो कौन-कौन सा स्लॉट डिपार्टमेंट को भेजती है, तो फाइनली दोस्तों कल परीक्षा एजेंसी की तरफ से जो तारीख भेजी गई है डिपार्टमेंट के लिए, यानी दोस्तों 25 मार्च के बाद बाद परीक्षा कराने के लिए, यानी ये आपके परीक्षा एजेंसी के पास स्लॉट खाली है 25 मार्च के बाद। 25 मार्च के बाद अब उन्होंने अपना स्लॉट भेज दिए गए हैं कि 25 मार्च के बाद आप कभी भी परीक्षा करा सकते हैं। अब दोस्तों ये डिपेंड करेगा कि डिपार्टमेंट Uppcl का जो डिपार्टमेंट है वो किस किस स्लॉट को चुनकर परीक्षा एजेंसी को जानकारी भेजता है कि इस में आपका परीक्षा कराने का जो निर्णय है वो आपका फिक्स किया जाए। दोस्तों एक बार फिर बता देना चाहता हूँ, परीक्षा एजेंसी ने 25 मार्च के बाद बाद ये आपका एग्ज़ाम के लिए स्लॉट उसके पास खाली है और उसने वो डाटा वहाँ से भेज दिया गया है कि आप इन, इन स्लॉट में कभी भी आप परीक्षा दोनों एजेंसी नहीं, दोनों की जो आपकी परीक्षा है असिस्टेंट अकाउंटेंट और Tg2 की, इन तारीख में कभी भी आप करा सकते हैं। अब ये डिपेंड करेगा कि Uppcl कौन सी तारीख को चुनता है परीक्षा तिथि के लिए। और दोस्तों जैसे ही वो अपना फाइनल डिसीजन भेज देता है परीक्षा एजेंसी को, तो उसी के बाद आपका जो सेंटर है वो आपका फाइनल और डेट आपकी फाइनल हो जाएगी। दोस्तों एक बार फिर बता देना चाहता हूँ कि 25 मार्च के बाद बाद स्लॉट खाली हैं परीक्षा एजेंसी के पास और वो डाटा Uppcl को भेज दिया है। और अब डिपेंड करेगा Uppcl कौन कौन सी तारीख में ये अपना एग्जाम फिक्स करता है। और जैसे ही इससे संबंधित कोई जानकारी मिलेगी तो दोस्तों आपको वीडियो के माध्यम से तुरंत आपको सूचित करा दिया जाएगा। तो दोस्तों अभी भी आपके पास लगभग एक महीने के आसपास परीक्षा के लिए बचा है, तो आप अभी भी आप तैयारी करना स्टार्ट नहीं किए हैं तो दोस्तों कर दें। आपकी परीक्षा आपकी मार्च के लास्ट से और या आपका अप्रैल में आपकी स्टार्ट संभवतः हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ज़्यादा इस वीडियो लाता रहता हूँ। तो thank you for watching this video, see you next time.